बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही मज़े से होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल किस्म के कोफ्ते बनाने की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि बहुत ही मज़े के हैं, बहुत ही टेस्टी हैं। इनको ट्राई करने के बाद आप चिकन और मटन के कोफ्ते बनाना भूल जाएंगे। बहुत ही टेस्टी कोफ्ते हैं, चने की दाल के साथ ये रेडी होंगे। कैसे ये मज़ेदार से कोफ्ते तैयार होंगे ये जानने के लिए आपको ये वीडियो एंड तक देखनी पड़ेगी, कोई भी चीज़ स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए आइए फिर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कप चने की दाल को भिगो कर रख दिया था। चार से पाँच घंटे के लिए आपने इसको भिगोना है। दाल आपकी बहुत ही अच्छी तरह से भीगी हुई होनी चाहिए। अब इसको आपने चॉपर के अंदर शामिल कर देना है। कोफ्ते बनाने के लिए आपकी दाल को तकरीबन चार से पाँच घंटे मस्ट उसको पानी के अंदर भिगो कर रखना है ताकि ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। आप इसको सिलबट्टे के ऊपर भी पीस सकते हैं या फिर इसको आप चॉपर के अंदर भी कर सकते हैं। जिस तरह आपको ज़्यादा इजी रहे उसी तरह से आपने काम करना है। अब इसके अंदर आपने टू टेबल स्पून लहसुन और अदरक का पेस्ट शामिल कर देना है। ये फ्रेश पेस्ट था। तीन से चार सब्ज़ मिर्चों को आपने मोटा मोटा कूट लेना है, वो शामिल कर देनी है। एक छोटे साइज़ की आपने प्याज लेनी है, उसको मैंने कद्दूकश कर लिया था और इसका पानी थोड़ा सा निकाल लिया था, वो आपने शामिल कर देनी है। अब इसके अंदर वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर जाएगा, वन टीस्पून इसमें धनिया पाउडर जाएगा, वन टीस्पून इसमें आपने नमक का शामिल करना है, वन टीस्पून ही इसमें लाल मिर्च पाउडर जाएगा। नमक और मिर्च आप अपनी ज़रूरत के मुताबिक शामिल कर सकते हैं। हाफ टी स्पून इसमें हल्दी जाएगी। अब इसको आपने बंद करके चॉप कर लेना है। इतनी देर तक आपने इसको चॉप करना है जितनी देर तक ये फाइन सा पेस्ट रेडी ना हो जाए। बहुत ही इसका फाइन पेस्ट आपने बनाना है। ये देखिए, चेक करें, इस तरह का आपका पेस्ट रेडी होना चाहिए, बिल्कुल पिसा हुआ हो, कोई भी दाना अंदर नहीं रहना चाहिए। अब जितने साइज़ के आपने कोफ्ते रखने हैं उतने ही साइज़ की आपने इसकी बॉल्स जो है वो रेडी कर लेनी है। ये देखिए, मैंने कितनी ही जल्दी आसानी के साथ एक बॉल रेडी कर रही है और मेरे हाथ बिल्कुल भी गंदे नहीं हुए, कोई भी मसाला मेरे हाथों को नहीं लगा और ना ही मैंने ये बनाने से पहले हाथों को ऑयल से ग्रीस किया था। ये बिल्कुल भी इसका पेस्ट जो है वो हाथों के साथ चिपकता नहीं है। बहुत ही आसानी के साथ इसके कोफ्ते रेडी हो जाएंगे। इसी तरह से आपने वन बाय वन सभी कोफ्ते रेडी कर लेने हैं। इसके साथ ही व्यूअर्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ये देखिए, हमारे पास daal ke kofte रेडी हो चुके हैं। आप इनको फ्राई करते हैं। फ्राइंग के लिए आपने ऑयल को चेक कर लेना है। बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए ऑयल, नॉर्मल टेम्परेचर का ऑयल गर्म होगा तो इसके अंदर आपने कोफ्ते शामिल कर देने हैं।
कोफ्ते डालते सार ही आपने इनको हिलाना शुरू नहीं कर देना, बल्कि आपने इनको थोड़ी देर के लिए सेट होने देना है। इनको आपने मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राई करना है। जैसे ही एक साइड से कलर आ जाएगा, आपने इसकी साइड जो है वो चेंज कर देनी है ताकि दूसरी साइड पर भी गोल्डन कलर आ जाए। दाल हमारे पास कच्ची थी, इसीलिए आपने इनको लो फ्लेम पर पकाना है, मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाना है ताकि ये थोड़े से अंदर तक गल जाएं। आप चेक कर सकते हैं कि दोनों साइड्स पे इवन कलर आ चुका है, लेकिन अभी हम इसको मज़ीद थोड़ी देर और फ्राई करेंगे ताकि इनका कलर मज़ीद थोड़ा डार्क हो जाए। चलें जी, इतना डार्क कलर हमें चाहिए था, हमने इनको अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है। अब हम इनके मसाले की तैयारी की तरफ आ जाते हैं। तो एक कढ़ाई ली है मैंने, उसके अंदर हम शामिल कर देंगे हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल, क्योंकि कोफ्तों के अंदर ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा ही अच्छा लगता है। चूल्हे की फ्लेम आपने मीडियम पे कर देनी है। दो बड़े साइज़ के आपने प्याज लेने हैं, उनको आपने रफली स्लाइस कर लेना है और उनको आपने ऑयल के अंदर फ्राई कर लेना है। इतनी देर तक आपने प्याज को फ्राई करना है जब तक कि इनका कलर लाइट गोल्डन ना आ जाए। ओके जी, हमारे प्याज ने बहुत ही प्यारा सा लाइट गोल्डन कलर दे दिया है। अब हमने इस पॉइंट पर इसके अंदर दो बड़े साइज़ के टमाटर ऐड कर देने हैं। टमाटर हमारे पास बहुत ही प्यारे कलर के थे, रेड रेड कलर टमाटर हैं और बहुत ही खुश नज़र आ रहे हैं। इसको हमने चंद सेकंड के लिए ऑयल के अंदर फ्राई करना है। इसके बाद आपने इसके अंदर दो स्लाइसेस में कटी हुई सब्ज़ मिर्च शामिल कर देनी है। बहुत ही कम वक्त में बहुत ही मज़ेदार कोफ्ते रेडी होंगे, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही फॉलो कीजिएगा। अब इसके अंदर हमने वन टीस्पून नमक का शामिल कर दिया है, हाफ टी स्पून इसमें हल्दी जाएगी, वन टीस्पून इसमें लाल मिर्च का पाउडर शामिल कर दें। मसाले ऐड करने के बाद आपने इसको फ्राई कर लेना है। नमक और मिर्च हमने कोफ्तों के अंदर भी शामिल की थी पहले। देखिए थोड़ी देर भूनने के बाद मसाला जो है वो थोड़ा सा रेडी हो चुका है। अब हमने इसका इंटरेस्टिंग काम ये करना है कि इसको हमने मिक्सर में डालकर इसको ग्राइंड करना है मसाले को। सारा मसाला जो है ऑयल के साथ हमने मिक्सर में शामिल कर दिया है और इसको आपने अच्छी तरह से ब्लेंड करना है ताकि इसका फाइन सा पेस्ट जो है वो रेडी हो जाए। कोई भी मसाले का मोटा मोटा दाना नहीं होना चाहिए। कढ़ाई को आपने बिल्कुल नहीं धोना, उसी कढ़ाई के अंदर आपने ये सारा मसाला दोबारा से ऐड कर देना है। चूल्हे की फ्लेम आपने मीडियम टू लो पे ही रखनी है। मसाले ने पकना शुरू कर दिया है। अब आपने जग के अंदर थोड़ा सा पानी डालकर इसकी साइड से मसाला अच्छी तरह से उतार लेना है और वो भी अंदर शामिल कर देना है। कोई भी चीज़ आपने ज़ाया नहीं करनी है। सफाई और नफासत का अच्छी तरह से ख्याल रखा करें।
इसको आपने मिक्स करना है। चूल्हे की फ्लेम मीडियम टू लो पे है। अब आपने इसके अंदर वन टेबल स्पून भरकर धनिया पाउडर शामिल कर देना है। वन टीस्पून इसमें ज़ीरा पाउडर जाएगा। दोनों चीज़ों को शामिल करने के बाद आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। एक और स्पेशल चीज़ इसमें जाएगी, वो है दही, जो कि मैं डाल रही हूँ हाफ़ कप के करीब है। दही आप सब जानते हैं कि उसको जब भी आपने खाने के अंदर ऐड करना है अच्छी तरह से फेंट के इसको शामिल करना है। दही इसलिए इसके अंदर शामिल की जा रही है ताकि इसमें बहुत ही क्रीमी सा फ्लेवर आ जाए। अब इसके अंदर आपने एक गिलास पानी का शामिल कर देना है। चूल्हे की फ्लेम अपने हाई पे कर देनी है। जैसे ही पानी में बॉयल आने लग जाए आपने इसके अंदर कोफ्ते जो हैं वो शामिल कर देने हैं। एक चीज़ आपको मैं बताना भूल गई थी कि इस पॉइंट पर आप इसके अंदर तीन अदद सब्ज़ इलायची भी ऐड कर दें। मैं आपको दिखाना भूल गई थी, मैंने ऐड कर दी है। इस पॉइंट पर आप इसके अंदर सब्ज़ इलायची भी शामिल कर सकते हैं। सब्ज़ इलायची डालने से इसकी खुशबू और फ्लेवर दोनों ही डबल हो जाएंगे। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लें और कवर करके तकरीबन आपने इसको 20 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक होने देना है ताकि दाल अच्छी तरह से अंदर तक गल जाए। 20 मिनट के बाद देखें माशाल्लाह से हमारी ग्रेवी जो है वो बहुत ही प्यारी सी रेडी हो चुकी है। ऑयल भी ऊपर आ चुका है। इतनी थिक ग्रेवी ही हमें चाहिए, बहुत ज़्यादा आपने थिक ग्रेवी नहीं कर देनी। अब इसके अंदर एक और स्पेशल मसाला जो है वो हमने शामिल करना है, वो है गरम मसाला पाउडर। इससे इसका फ्लेवर और मज़े का हो जाता है और इसकी खुशबू भी मज़े की आती है। इसके अंदर हाफ टी स्पून आपने गरम मसाला पाउडर शामिल कर देना है। गरम मसाला पाउडर ऐड करने से खाने का फ्लेवर और इसका जायका जो है वो बहुत ही मज़े का हो जाता है। बहुत प्यारी सी इसके अंदर से खुशबू भी आती है। इसको आपने मिक्स कर लेना है और इसको कवर करके आपने तकरीबन एक से दो मिनट के लिए मज़ीद मीडियम टू लो फ्लेम पर रख देना है ताकि ऑयल ऊपर आ जाए। देखिए माशाल्लाह से हमारे परफेक्ट कोफ्ते जो हैं वो बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। जब आपके घर में मटन, चिकन, बीफ कुछ भी मौजूद ना हो तो आप इस दाल वाले कोफ्ते को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपके घर वाले न सिर्फ हैरान होंगे बल्कि आपकी तारीफ़ भी करेंगे। ये देखिए मैं तोड़ के भी आपको दिखा रही हूँ, बहुत ईजीली ये टूट जाता है, बहुत ही सॉफ्ट ये रेडी होते हैं और फ्लेवर में भी बहुत ही मज़े के हैं। इस रेसिपी को एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके साथ ही व्यूअर्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर भी कीजिएगा। जब आप इस रेसिपी को अपने घर पर ट्राई करेंगे तो मुझे कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी ये कोफ्ते रेडी होंगे। इंशाअल्लाह आप इसको एक दफ़ा ट्राई करेंगे तो बार-बार इसको अपने घर में बनाएंगे। अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। एक और नई मज़ेदार रेसिपी तक के लिए अल्लाह हाफिज़।